राजस्थान मुख्यमंत्री दिव्यांग स्कूटी योजना 2022 जिसके फॉर्म 31 अगस्त 2022 तक ऑनलाइन लिए गए थे एसएसओ पोर्टल के माध्यम से। उसके बाद फॉर्म भरवाने के बाद फॉर्म कुछ दिन पेंडिंग भी पड़े रहे, फिर तीन या चार स्टॉपों से उन फॉर्म को गुजारा जाता है। अर्थात सबसे पहले एसजीआई के माध्यम से पहुँचता है, उसके बाद उसे वेरीफाई करके DLO के पास भेजा जाता है। अगर फॉर्म सही पाया जाता है तो DLO मतलब उसे कमेटी के पास भेजता है, कमेटी फिर उसे चेक करती है। कहने का मतलब ऑनलाइन काम तो आप जानते हैं कैसे क्या होता है, सब तरह से तीन चार स्टेपों के माध्यम से फॉर्म चेक होता है और फिर पूरी तरह से अगर सही पाया जाता है हर स्टेपों से फॉर्म, तो उसे कमेटी के द्वारा वेरीफाई करके कमेटी में उसका नाम नॉमिनेट किया जाता है, जिसे वो स्कूटी के लिए एलिजिबल हो सके। ठीक है ना। तो सब अपना फॉर्म चेक भी कर रहे हैं, आपने भी किया होगा, ठीक है ना। अगर आपने फॉर्म स्कूटी का जो फॉर्म है वो भरा है तो सब अलग अलग स्टेटस चेक कर रहे हैं, ठीक है ना। और कहीं के क्या बता रहा है, किसके क्या बता रहा है। तो फॉर्म में कल एक जो है कमेटी ने एक नई अपडेट डाली है, अर्थात एक नया स्टेटस बता रहा है साथियों के। कुछ कुछ साथियों ने कमेंट भी किया था और कुछ साथियों ने मुझे स्क्रीनशॉट भी भेजा। तो मैं एक स्क्रीनशॉट लेके बता रहा हूँ कि अगर आपके ऐसा बता रहा है तो इसका मतलब क्या है। तो उसकी संपूर्ण इस जानकारी जो है इस वीडियो में हम लेने वाले हैं। वीडियो को आप पूरा देखें शुरू से लेकर एंड तक और अच्छी तरह से समझे, ताकि मन में कोई डाउट नहीं रहे। आप अधूरा वीडियो देखते हो फिर कमेंट करते हो कि ये बता रहा है, क्योंकि आपने जानकारी अच्छी ली नहीं होगी, इसलिए मैं जानकारी दे रहा हूँ कि अगर ये बता रहा है तो ठीक है ना। देखिए फॉर्म में आपके बता रहा है जो यहाँ पे तो आप जानते हैं कि आपका नाम आ जाएगा, उसके बाद यहाँ पे पिताजी का नाम आ जाएगा, अगर आप मेल है फीमेल है यहाँ पर पता लग जाएगा, ये भी आप जानते हैं ना, ठीक है ना। और यहाँ पे आपको ब्लॉक का नाम आएगा, जिस पे आप ब्लॉक से बिलोंग करते हो ना उस का नाम यहाँ पे आ जाएगा, ये भी जानते हैं। एक्शन में व्यू आप देख सकते हैं कि क्या प्रॉब्लम आ रही है। जो मेन मुद्दा है वो यहाँ पे आता है, कहाँ पे, करंट स्टेटस। करंट स्टेटस का मतलब होता है कि समसामयिक स्टेटस, अभी की स्थिति, वर्तमान स्थिति क्या चल रही है वो यहाँ पे दिखाई देती है आपको, ठीक है ना। तो यहाँ पे जैसे ही फॉर्म कमेटी के पास गया, DLO के पास गया है, ठीक है ना, तो उन्होंने इस तरह का लिखा हुआ आ रहा है कि checked by DLO and forward to committee. इसका मतलब क्या है, हम्म, ये क्यों बता रहा है, क्या इसका मतलब कोई ऑब्जेक्शन है या इसका मतलब हमें कुछ करना है क्या? अगर आपके ये बता रहा है तो आप निश्चित हो जाइए पहले साथियों। निश्चित कैसे? निश्चित ये होता है कि आप बिल्कुल घबराए मत कि इसका मतलब क्या होगा, क्या ये फॉर्म दोबारा DLO के पास चला गया है, कमेटी ने ये कर लिया है वो कर लिया है, घबराने की कोई स्थिति नहीं है। आपके ऐसा बता रहा है, आप संतुष्ट हो जाइए कि स्कूटी, मैंने पहले भी बताया था कि स्कूटी अब आपकी है, ठीक है ना। करंट स्थिति ये बता रही, इसका मतलब होता है checked by DLO and forward to committee.
इसका मतलब होता है कि आपका जो फॉर्म है वो DLO के द्वारा चेक किया गया है, ठीक है, और उसे फॉरवर्ड कर दिया गया है कमेटी के पास। ये तो पहले भी आ रहा था, हम्म, आ रहा था ना, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये पहले तो भी आ रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है ना। चेक्ड का मतलब होता है कि आपका जो फॉर्म पहले कमेटी के द्वारा कमेटी के पास भेजा गया था, सबसे पहले फॉरवर्ड बता रहा था, आपने देखा ना पिछले वीडियो में कुछ वीडियो बताए थे, वो पहले भी बता रहा था कि फॉरवर्ड तो पहले ही कमेटी ने कर लिया था, तो अब वापस चेक अब DLO ने क्यों किया? इसका मतलब ये नहीं है कि आपका फॉर्म वापस ऐसे आ गया या ऐसे आ गया। इसका मतलब साहब आप समझे अच्छी तरह से कि आपका जो फॉर्म है, जो भी कमेटी के पास फॉर्म गए थे, ठीक है ना, DLO ने जो भी फॉर्म कमेटी के पास भेजे थे, जैसे बताया ना पहले कि approved and forward to committee by DLO and forward to committee, वो पहले कुछ ऐसा स्टेटस बता रहा था। उसका मतलब ये है कि आपका फॉर्म जो है वो कमेटी के पास भेजे गए, ठीक है ना। अब कमेटी के पास आपके जो फॉर्म है वो चले गए, जितने भी फॉर्म थे वो चले गए। कमेटी ने क्या किया कि उन फॉर्म को, एक फॉर्म नहीं जबकि सारे फॉर्म को, पहले तो एक फॉर्म भेज रही थी DLO comittee के पास, जैसे ही अच्छा फॉर्म लगा, मतलब जिसे भी आ, मतलब जिसे भी आ, मतलब एक अच्छी तरह से फॉर्म हुआ कि उसमें कोई मिस्टेक नहीं है तो उसे कमेटी के पास भेज दिया गया। अगले साथी का आया, उसमें भी कोई प्रॉब्लम थी, उसे भी कमेटी के पास, ऐसे करते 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 बहुत सारे फॉर्म जो है कमेटी के पास चले गए। अब उन सारे फॉर्म को कमेटी ने क्या किया है कि DLO के पास भेज दिया। DLO के पास वापस क्यों भेजा कि ये जितने भी फॉर्म है इनकी समानता जांच करें। समानता का मतलब क्या, ये फॉर्म अलग-अलग तो नहीं है, बहुत सारे हो गए, DLO ने चेक कर लिए, कमेटी के पास भेज दिए, बहुत सारे फॉर्म हो गए, उन सारे बहुत सारे फॉर्मों को वापस DLO के पास भेजिए कि ये जो फॉर्म है हमें इन फॉर्मों को नॉमिनेट किया है स्कूटी के लिए, अर्थात इन लोगों को ये जो फॉर्म है इन लोगों को स्कूटी दी जाएगी। जितने भी फॉर्म थे, अब कितने फॉर्म थे, तीन हज़ार थे, तीन हज़ार से ऊपर फॉर्म आ गए, इन सारे तीन हज़ार प्लस फॉर्मों को DLO के पास वापस भेजा गया है ना। अब उन्होंने इसलिए भेजा कि आप ये जो फॉर्म है इन सबको अच्छी तरह से वापस चेक करो, ठीक है ना, वापस चेक करो। चेक करने का काम तो सिर्फ वो DLO का रहता है और SJE का रहता है, कमेटी फॉर्म बहुत कम चेक करती है, ठीक है ना। सारे फॉर्म को वापस DLO के माध्यम से भेज दिया। अब DLO इन सभी फॉर्मों को वापस चेक करेगी। पहले तो एक एक फॉर्म चेक कर रही थी, पेंडिंग बता रहा था, फिर वो उसे वेरीफाई किया, फिर कमेटी के पास भी दिया, वो एक एक फॉर्म नहीं। अब वापस कमेटी ने किया कि DLO के पास जितने भी फॉर्म थे कमेटी के पास स्कूटी के लिए, उन सबको वापस DLO के पास में भेज दिया। इनकी समानता जांच करो, कोई किसी के साथ भेद भेदभाव तो नहीं हो रहा है, कोई चालीस प्रतिशत विकलांग है, अब कोई साठ है, है ना, कोई कैसे क्या है, मतलब फर्जीवाड़ा तो नहीं है, इसलिए DLO के पास वापस भेजा, ठीक है ना, भेज दिया, पहले पहले भेज दिया, ठीक है। फिर DLO ने क्या किया कि उन सभी फॉर्मों को, जितने भी फॉर्म कमेटी ने उनके पास वापस भेज दिए थे रिटर्न, उन सभी फॉर्मों को DLO ने चेक कर दिया है।
जिसमें आपका फॉर्म भी है। अगर जिसके भी ये करंट स्टेटस में ऐसा बता रहा है कि checked by DLO and forward to committee, इसके ये बता रहा है, इसका मतलब आपका फॉर्म भी कमेटी ने DLO में भेजा है, आपका फॉर्म भी उसमें है। पहली बात तो ये समझी जाइए, खुशी की बात ही है, घबराने की बात नहीं है, ठीक है। उसके बाद उन सभी फॉर्मों को तीन हज़ार प्लस फॉर्म है ये, स्कूटियाँ तो तीन हज़ार ही है, लेकिन उससे ऊपर भी फॉर्म है, सभी को DLO ने चेक कर लिया है। चेक करने के बाद इसलिए बता रहा है चेक्ड बाय DLO, क्या बता रहा है? चेक्ड बाय DLO। DLO ने चेक कर लिया सभी फॉर्मों को और उससे क्या कर दिया वापस फॉरवर्ड टू कमेटी, और वापस उसे कमेटी के पास भेज दिया है उन सभी फॉर्मों को। इसका मतलब आपका फॉर्म भी DLO ने चेक किया है और आपका फॉर्म भी कमेटी, कमेटी के पास भेजा गया है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आपका फॉर्म ना तो रिजेक्ट हुआ है, ना आपका फॉर्म में कोई मिस्टेक है, ना आपका फॉर्म में कोई गलती है, ना कोई फर्जीवाड़ा है, ठीक है। तो क्या इसका मतलब हमें स्कूटी के लिए नॉमिनेट किया जाएगा? जी बिल्कुल, नॉमिनेट तो पहले ही कर दिया था कि जिन, जिनको स्कूटी देनी है उनके फॉर्म कमेटी ने निकाल लिए, इनको स्कूटी देनी है, लेकिन फॉर्म ज़्यादा आ गए। अब उन सभी फॉर्मों को जो स्कूटी के लिए नॉमिनेट किए गए थे वो DLO के पास भेजे। DLO ने सभी फॉर्मों को चेक किए, पहले फॉर्म एक चेक कर रही थी वो, एक एक जैसे फॉर्म आए एक को चेक किया कमेटी के पास भेजा। जैसे फॉर्म आप मैंने भरा, ठीक है ना, मैंने फॉर्म भरा तो वो DLO ने चेक किया, फिर वो कमेटी के पास भेज दिया। कुछ दिनों बाद किसी और साथी ने भी फॉर्म भरा, DLO के पास भेज दिया। ऐसे करते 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 कमेटी के पास बहुत सारे फॉर्म जो इकट्ठे हो गए। अब कमेटी ने क्या किया कि वापस DLO के पास भेजा, सभी फॉर्म को एक साथ भेजा ताकि किसी में कोई मिस्टेक तो नहीं है, सभी एक समान तो है, ठीक है। किसने चेक कर दिया? चेक कर दिया DLO ने, और उसे चेक करके वापस उनको भेज दिया कि हाँ अब इन्हें स्कूटी दे दो। मतलब अब मैं बकवास बंद कर रहा हूँ कि अगर आप ऐसा बता रहा है कि checked by DLO forward to committee, इसका मतलब ये समझिए कि आपका फॉर्म भी DLO के पास भेजा था, किसने? कमेटी ने, और उसे चेक किया था किसने? DLO ने, ठीक है ना, कि कोई फर्जीवाड़ा तो नहीं है, ठीक है ना, सबका एक समान है। फिर उसे चेक करके वापस भेज दिया कमेटी के पास कि हाँ ये जितने भी फॉर्म है इनको स्कूटी दे दी दे दी जाएगी या इन्हें स्कूटी आप दे सकते हैं कमेटी, कमेटी वाले आप इन्हें स्कूटी दे दो। तो ये सबके समान बता रहा। आज कल ये किसी एक साथी के बता रहा था, ये कोई भी साथी है यहाँ पे, ठीक है ना, किशनगढ़ रेनीवाल से रहने वाले हैं एक भाई, इनके ये बता रहा है। इनके साथ साथ आप देखना कई साथियों के ये मतलब ऐसा स्टेटस बता रहा हो, एक साथ बता रहा है, ठीक है ना। इसका मतलब आपकी स्कूटी का फॉर्म है कमेटी के पास वापस दोबारा चेक करके भेज दिया गया है। अब कमेटी का कुछ काम नहीं है। अब कमेटी जिनकी फॉर्म को ताज़ा ताज़ा ले ली, ताज़ा क्या कितना मक्खन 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 निकाले, बहुत सारे फॉर्म आ गए थे, ठीक है ना। अब मक्खन मक्खन को DLO ने निकाल दिया है और मक्खन मक्खन को किसके पास भेज दिया है? कमेटी के पास भेज दिया कि हाँ अब इन्हें स्कूटी दे दो। बात समझ में आ गई, बहुत बड़ी खुशखबरी है, बिल्कुल मन में शंका नहीं रखे। चेक्ड बाय DLO बता रहा है, कमेटी टू फॉरवर्ड बता रहा है, इसका मतलब आपका फॉर्म अब कमेटी को जो है ताज़ा ताज़ा मक्खन मखाना निकाल ली। किसने निकाली? DLO ने मक्खन मखाना निकाल लिया है फॉर्मों का, और उस मक्खन को किसके पास भेज दिया है? कमेटी के पास भेज दिया। हाँ अब आप इन्हें स्कूटी दे दो। बात समझ में आ गई कि नहीं आई? अच्छी तरह से समझ में आ गई हुई, जल्दी बोलने की आदत है, थोड़ी धीरे नहीं बोल सकता, इसलिए कृपया करके आप माफ़ करें, ठीक है ना। फ़ोन बहुत बहुत आ गए थे कमेटी के पास, ठीक है ना। अब उनकी पात्रता वापस जांच करनी थी, DLO के पास भेजा कि इन्हें ये इतने फॉर्म है, अब इनमें से हमें जो तीन हज़ार स्कूटियाँ लेनी है वो निकालो, अर्थात मक्खन मक्खन को निकालो। DLO ने मक्खन मक्खन निकाला और उस मक्खन को वापस भेज दिया कमेटी के पास, ठीक है ना। इसलिए बता रहा है checked by DLO and forward to committee, जिसके बता रहा है समझ जाइएगा कि हमारा फॉर्म भी उसमें है, अर्थात जो मक्खन भेजा है कमेटी के पास DLO ने, उस मक्खन में हम भी शामिल है, अगर किसी के ये स्टेटस बता रहा है तो, ठीक है। Checked by DLO and forward to committee, अगर ये बता रहा है तो इसका मतलब समझ जाइए कि मक्खन मक्खन है और उस मक्खन को भेज दिया है DLO ने कमेटी के पास, उस मक्खन हमें शामिल है। अगर ये स्टेटस आके बता रहा है तो क्या हमें स्कूटी मिल जाएगी? बिल्कुल मिल जाएगी, निश्चित रहिएगा, ठीक है ना। वीडियो को पूरा देखा आपने या नहीं देखा, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए अपनी जो भी है, कुछ भी ए बी सी डी अपने ज़िले का नाम है, और जो भी आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें ताकि मैं समझ सकूँ कि आपने वीडियो को लाइक भी किया है और वीडियो को देखा भी है, ठीक है ना। मेरे समझाने की मेरा फ़र्ज़ था, मैंने समझा दिया, ठीक है ना। आप मन में कोई डाउट मत रखिएगा, और भी कुछ आप जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना गले। कॉन्ग्रेचुलेशन आप सभी को एक बार पुनः, ठीक है।